चलो बच्चों, कल अपना जो सेशन था अधूरा रह गया था। सेक्शन सी में कल हम लोग चैप्टर नंबर एट और नाइन देखने वाले थे, बट चैप्टर नंबर एट ही अपना कंप्लीट हुआ था। आज अपने चैप्टर नाइन कंप्लीट करने का पूरा ट्राई करते। टोटल इसमें ट्वेल्व क्वेश्चन है और कुछ क्वेश्चंस लेंदी है, तो हो सकता है टाइम ज़्यादा जाए। हाँ, सब नहीं है, कुछ ही क्वेश्चंस लेंदी है। तो असाइनमेंट में सेक्शन सी के चैप्टर नाइन में फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा। A B and C D are chords of a circle with centre P. बनाते जाना है फिगर, जितना जितना पढ़ते उतना बनाते जाते हैं, है ना। ओके, क्या है? A B and C D are chords of a circle with centre P. तो अपने को सर्कल बनाना है जिसका सेंटर पी होगा। हाँ सही बात है, ये तो क्यूब सिलेक्टेड है। चलो इतना बड़ा सर्कल ठीक है। अरे वो डायग्राम थोड़ा बड़ा हो तो ही सही है। A B and C D are chords of a circle with centre P. तो अब इसमें दो कॉर्ड्स बनानी है। एक कॉर्ड का लेंथ सिक्सटीन सेंटीमीटर है, एक कॉर्ड का लेंथ थर्टी सेंटीमीटर है। एक कॉर्ड छोटी बनानी है, एक कॉर्ड बड़ी बनानी है। तो कॉर्ड बनाने के लिए हम लाइन यूज़ कर लेते हैं। यहाँ पे ए बी रखूँ ना, तो ये हो गया छोटा कॉर्ड और ये हो गया थोड़ा लॉन्ग कॉर्ड। इसको हम नाम दूंगा ए बी, इसको हम नाम दूंगा, ऐसे दूं या ऐसे दूं, ऐसे दे दो। अब सर्कल का सेंटर भी है, सेंटर पॉइंट पी। ओके बच्चा लोग, and the distance of A B from centre P is fifteen centimetre. Chord A B का सेंटर से डिस्टेंस कितना है? फिफ्टीन सेंटीमीटर। पहले सही कहा था, फिफ्टीन। ए बी का कॉर्ड पी से डिस्टेंस बताओ, ऐसे डिस्टेंस बनाते हैं या ऐसे परपेंडिकुलर? हाँ, तो पॉइंट पी से ए बी का डिस्टेंस मतलब पॉइंट पी से हमें परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है। तो ये होगा कॉर्ड ए बी का डिस्टेंस। कितना दिया हुआ ये? यस, पंद्रह सेंटीमीटर। क्या पूछा है फिर? Find the distance of C D from centre P. A B अगर सेंटर से फिफ्टीन सेंटीमीटर डिस्टेंस पर हो तो सेंटर से कॉर्ड सी डी कितने डिस्टेंस पर होगी, ये पूछ रहा है भाई।
यानी हमें ये जो रेड कलर का लाइन है, दिख रहा है सबको? नहीं दिख रहा? किसको नहीं दिख रहा? अच्छा ऐसा है, थोड़ा सा इधर आ जाओ। ब्लू, ग्रीन, मैं गलत जगह पे ही बंदा। हाँ अभी ठीक है। तो हमें ये डिस्टेंस फाइंड करना है, ओके। ये वाला डिस्टेंस 15 है, हमें ये फाइंड करना है। बोलो कैसे फाइंड करेंगे? किसी को कोई आइडिया आ रहा है? पार्थ को आ रहा है आइडिया? ए बी, हाँ वो लिख दूँ, वो भी लिख देता हूँ। चलो ये टोटल यहाँ से यहाँ पे लिख देते हैं साइड में, A B 16 centimetre, C D is 30 centimetre. यहाँ से यहाँ तक 15, यहाँ से यहाँ तक 30, इतना 15। तो हमें ये फाइंड करना है। बोलो। हम्म, ऐसा कुछ करेंगे। देखो हमें ए बी पूरा डिस्टेंस पता है, ये 16 है, ठीक है। तो हम लोग सपोज कर लेते हैं ये कोई पॉइंट का नाम, इस पॉइंट का नाम क्या सपोज कर लेते हैं, एम। तो ये ए एम कितना होगा बोलो? ए एम, शाबाश हर्षिल, हर्षिल वेरी गुड। ये टोटल 16 है और सेंटर से जो परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं वो कॉर्ड को बाइसेक्ट करता है, तो वो कॉर्ड टोटल 16 है, तो, तो यहाँ पर ए एम हाफ होगा ना 16 का, तो ये इतना हुआ 8। और ये परपेंडिकुलर है क्योंकि डिस्टेंस क्या होते हैं ऑलवेज परपेंडिकुलर। तो अब हम आसानी से फाइंड कर सकते हैं ये चीज़, सेंटर से ये जो डिस्टेंस रहेगा वो हम ढूंढ पाएंगे क्योंकि पाइथागोरस की हेल्प से 15 स्क्वायर प्लस 8 स्क्वायर ये मिल जाएगा साइड ए पी का स्क्वायर, समझे? ए पी क्या है? सर्कल की रेडियस है, तो सर्कल की रेडियस जो हमें मिलेगी ए पी, उतना ही ये सी पी भी होगा। ओके, तो यानी हमें, हाँ हाँ हमें तो हमें ये डिस्टेंस फाइंड करना है ना बेटा, लेकिन तो ये फाइंड करने के लिए हमें 13 का हाफ 15 यहाँ कंसीडर करना पड़ेगा। इसको पॉइंट को एन मान लो, ये 15 कंसीडर करेंगे और ये सी पी, ये दो साइड पता होगी बेटा तभी तो ये तीसरी साइड पता चलेगी।
रेडियस नहीं गिवन है इसके लिए। तो हमने ये जो कॉर्ड का सेट है यहाँ से हम रेडियस फाइंड करेंगे और वो रेडियस का इस्तेमाल डिस्टेंस फाइंड करने के लिए करेंगे नेक्स्ट में। ये इसका मेन कंसेप्ट है। ये जो पहला सेट दिया हुआ है, पहले सेट में क्या दिया हुआ है, तो कॉर्ड का लेंथ और डिस्टेंस। कॉर्ड का लेंथ और डिस्टेंस पता हो तो हम सर्कल का रेडियस फाइंड कर लेते हैं। तीन चीज़ में से दो पता होनी चाहिए। देखो कॉर्ड का लेंथ, डिस्टेंस और रेडियस, तो इन तीनों में से अपने को यहाँ पे दो दिया है, कॉर्ड का लेंथ और डिस्टेंस दिया है तो रेडियस मिल जाएगा। अब सेकंड केस में हमारे पास रेडियस है और कॉर्ड का लेंथ है, तो हम लोग क्या फाइंड कर पाएंगे, डिस्टेंस। ये कंसेप्ट आया समझ में? चलो तो अब लिखना क्या कार्यक्रम करते हैं चालू। सॉल्यूशन, सबसे पहले हमने, अ, परपेंडिकुलर ड्रॉ किए ना, तो नाम दे देते पॉइंट एम और एन, एन का। वो स्विच चालू कर दो ना। Let P M is perpendicular to A B. हमने क्या माना कि पी एम ए बी पर परपेंडिकुलर है and P N is perpendicular to C D. P M A B पर परपेंडिकुलर है, इसीलिए पी एम कितना होगा, 15 सेंटीमीटर, क्योंकि जो सेंटर से कॉर्ड पर परपेंडिकुलर होता है वही डिस्टेंस होता है और डिस्टेंस क्वेश्चन में हमें गिवन है, तो P M equals to 15 centimetre given. Second thing कि पी एम ए बी को बाइसेक्ट भी करेगा, that's why A M equals to half of A B, because perpendicular bisects the chord. इतना आया समझ में? बोलो। तो हम लिखेंगे A M equals to half of 16। हाँ हाँ हाँ, गलती गलती, half of 16 that is 8 centimetre, है ना। फिर हम लोग क्या लिखेंगे, जॉइन ये P A and P C.
या तो ड्रॉ लिख दो, draw P A and P C. P A equals to P C radii of a circle. Equal क्यों होंगे? क्योंकि वो एक ही सर्कल की रेडियस है। अब हम पाइथागोरस लगाएंगे ऊपर वाले केस में। Now in triangle, कौन सा ट्रायंगल बन रहा है? पी एम या P A M, palm. Now in triangle P A M, angle, कौन सा एंगल 90 डिग्री था पी ए एम में? Very good, M, angle M was 90 degree. Therefore Pythagoras कैसे लगा सकते हैं? P M square plus A M square equals to A P square. Imagination, P M square plus A M square equals to A P square. Therefore P M square plus A M square equals to A P square, या अपने पी ए लिखा है इसको तो पी ए लिखो। हाँ, बट फिर यहाँ पे करेक्शन करना पड़ेगा, यहाँ कर दे, चलो ए पी और ये सी पी। वैल्यूज रखो। पी एम की वैल्यू कितनी थी? हाँ, डिस्टेंस था क्योंकि पी एम वॉज डिस्टेंस, तो 15 स्क्वायर। ए एम वो कॉर्ड का बाइसेक्शन था तो 8 स्क्वायर, और ये हमें फाइंड करना है radius. So 225 plus 64 equals to A P square. Therefore A P square equals to 289. इन दोनों का समेशन 289. दोनों साइड स्क्वायर रूट ले लो तो A P equals to 17. ये किसका स्क्वायर है? 17 का। सो दिस इज हाउ अपने को रेडियस मिल गया। अब ये जो रेडियस मिला है उसका यूज अपने सेकंड सेट में डिस्टेंस फाइंड करने के लिए करेंगे। Therefore C P is also equal to 17 centimetre, क्योंकि ए पी और सी पी इक्वल थे। अब कौन सा ट्रायंगल की, कौन से ट्रायंगल में हम लोग डिस्कस करेंगे? ट्रायंगल पी एन सी या पी सी एन, ऐसा बोलो, पी एन सी। अरे सर आपको याद कैसे रहता है? बच्चों को भी याद रहता है, ऐसा नहीं। पी एन सी, हर्षेल, हर्षिल बहुत पढ़ता है, मुझे पता है। Now in triangle P N C, Harshil कौन सा एंगल 90 डिग्री है? Angle N equals to 90 degree. अब पाइथागोरस कैसे लगेगा तो P N square plus N C square equals to P C square, P N square plus N C square equals to P C square. C P, अरे हाँ नहीं सी पी है, ऐसा कभी हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो एक मतलब कंसीडरेबल है वो, ठीक है। P N square, P N की वैल्यू फाइंड करनी है, एन सी की वैल्यू आपने फाइंड करी है पहले से कहीं पे? ये 15 कैसे हुआ? अच्छा टोटल 30 था, आपने ने कहीं लिखा लेकिन एन सी के बारे में नहीं लिखा, यहाँ पे लिख लो चलो एन सी के बारे में, यहीं पे लिखना पड़ेगा ना वो तो यहीं पे लिख देते चलो। एंड, uh, ए एम के बारे में लिखा था ऐसे ही एन सी के बारे में, N C equals to half of C D. मज़ा नहीं आया, इसको थोड़ा स्मॉल कर लेते हैं बस। N C half of C D, okay. तो हमने इस रीज़न से ये चीज़ बोली। देखो दोनों का काम एक साथ कर रहे हैं अपने, P M is perpendicular to A B, P N is perpendicular to C D. P M 15 centimetre है और, अ, पी एन क्वेश्चन मार्क है, ठीक है, वो अपने ने नहीं लिखा। तो ए एम ए बी का हाफ होगा और एन सी सी डी का हाफ होगा। तो नेक्स्ट पेज पर हमने यहाँ पे ए एम 16 का हाफ कर दिया और एन सी कर देंगे 30 का हाफ। तो एन सी हमने पहले से ही निकाल के रखना है 15 सेंटीमीटर। तो ए एम का यूज़ हमने इस सेक्शन में किया है ना, एन सी का भी अपने यहाँ पे यूज़ करेंगे। एन सी 15 स्क्वायर और सी पी रेडियस है, कितना रेडियस आया था 17, चलो नेक्स्ट पेज पर P N square equals to seventeen square minus fifteen square, two eighty nine minus two, हाँ two twenty five, nine minus five four, twenty eight minus twenty two sixty four. किसका स्क्वायर सिक्सटी फोर होता है? Therefore P N equals to eight centimetre. And P N क्या था? डिस्टेंस था। सेकेंड कॉर्ड का पी एन क्या है? डिस्टेंस है। So distance is eight centimetre. So section C का क्वेश्चन इस, इतना लेंदी होगा। फिर लास्ट में एक आंसर लिख देना है, therefore the chord C D, या तो सिंपली कॉर्ड सी डी लिख दो या तो द डिस्टेंस लिखो, the distance of chord C D from centre P is eight centimetre. Okay, ये आया समझ में? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये तो एकदम इजी है। In a cyclic quadrilateral ABCD angle A jam angle C equals to four jam five and angle B jam angle D five jam seven, then find all the angles of ABCD. बहुत इजी है, इसमें ड्राइंग भी नहीं बनानी पड़ेगी। साइक्लिक, ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, आ जाओ। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होने से दोनों का समेशन वन एटी है और रेशियो भी दिया है टेंथ वाले उधर। नहीं, ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि ए और सी में जो कॉमन फैक्टर है वो अलग होता है और इसका कॉमन फैक्टर अलग हो सकता है। इसका अपने कॉमन फैक्टर एक्स अज्यूम करेंगे, इसका कॉमन फैक्टर वाई अज्यूम करेंगे, क्योंकि देख फोर जैम फाइव तो A angle A upon angle C करेंगे तो आ रहा है, तो हो सकता है कि ये, आ, इसमें कॉमन फैक्टर क्या है टू, तो टू से कट किया तो फोर बाय फाइव आया, तो वही common factor five by seven का होना ज़रूरी नहीं है। इसमें कुछ तीन से कट किया हो, पाँच से कट किया हो, हो सकता है टेन से कट किया हो, समझ रहे हैं हम?
तो इसमें अलग अलग से ही कैलकुलेशन होगी, तो बट क्या फ़र्क पड़ता है। देखो अपने मैं इसका करके बता देता हूँ आप लोगों को, इसका कर देने का है ना। अभी समझाया ही कहाँ है, अभी कहाँ समझाया है, अभी तो शुरुआत की है। उज्जवल यहाँ आ जाओ, चलो। Angle A jam angle C equals to 4 jam 5. Let angle A equals to 4x and angle B equals to 5x. Okay, हाँ एंगल C होगा। Thank you, thank you Nikita. Nikita बहुत अच्छे से पढ़ रही है आजकल। Where x is a common, where x is a common factor and a plus c कितना होगा 180, because cyclic, cyclic quadrilateral के अपोजिट एंगल्स होंगे। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल मतलब तो देखो ए और सी क्या हुआ है, अपोजिट एंगल्स हुए। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में अपोजिट एंगल्स का समेशन 180 होता है। Okay, opposite angles of cyclic quadrilateral. Therefore अब ए की value 4x and 5x, C की जगह 5x, therefore 9x equals to 180, therefore x equals to, okay, x equals to 20। अब ये x की वैल्यू हम a और c में रखेंगे तो a और c का, हाँ मतलब कितने डिग्रीज एंगल है वो हमें प-, पता चल जाएगा। Angle A equals to 4x, but x हमें मिला 20, therefore angle A equals to 4 into 20 which is 80।
And angle C equals to five x था, सी था, but x equals to 20, therefore angle C equals to 5 into 20 which is 100. Angle A और एंगल सी का समेशन देखो 180 आ रहा है, और इसका रेशियो लो, ए और सी का रेशियो लो, तो 80 अपॉन 100, 0 0 कैंसिल, 8 बाई 10 करो तो 4 बाई 5, टू, टू कॉमन फैक्टर निकला। आपने 10 0 भी कट किया तो 10 कॉमन यानी 20 कॉमन फैक्टर है इस पर्टिकुलर केस। उस पर्टिकुलर केस में जो कॉमन फैक्टर है वो कुछ और आ, आ सकता है। इसके लिए सबको एक साथ जोड़कर हम 360 नहीं कर सकते। और जो प्रोसेस हमने ए और सी के लिए किया, बिल्कुल सेम प्रोसेस अब बी और डी के लिए करेंगे। Let B equals to five y, D equals to seven y, five y plus seven y, twelve, twelve y कितना होगा 180, therefore y equals to 180 by 12, 12 one ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटीन, y equals to 15 आया। अगर y 15 है तो b कितना होगा 15 इंटू फाइव, सेवेंटी फाइव, तो b की वैल्यू आएगी 75। 15 into seven, one zero five, one zero five plus seventy five देखो 180 हो रहा है। और इसका तुम रेशियो लोगे ना इसका, तो इसमें देखो कॉमन क्या निकल रहा है 15, 15 फाइव ज़ा सेवेंटी फाइव, फिफ्टीन सेवन ज़ा वन जीरो फाइव, देखो वन फाइव बाई सेवन आ ही रहा है। तो इसमें कॉमन फैक्टर है 15, उसमें था 20, समझे? तो सेकंड वाला खुद से करोगे या बताओ? हमारे जो ऑनलाइन दोस्त देख रहे हैं उनके लिए लिख देते हैं, बस एक्स्ट्रा टॉक नहीं, अभी एग्जाम में दिखाना तुम कितना बोलते हो, वर्ड्स नहीं नंबर बोलने चाहिए। हाँ चलो, similarly let angle B equals to 5y and angle D equals to 7y, where y equals to common factor.
Moreover angle B plus angle D equals to 180. Therefore, uh, 5y plus 7y equals to 180, 12y equals to 180. Therefore, y equals to 180 by 12. Therefore, y equals to 15. Now angle B was 5 times y. Therefore, angle बहुत बार कितना बट लिखेंगे, but y equals to 15. Therefore angle B equals to 5 into 15, which is 75. And angle D was 7y, but y equals to 15. Therefore angle D equals to 7 into 15, which is 105 degrees. Okay बच्चा लोग, है ना इजी क्वेश्चन? थोड़ा लेंदी है क्योंकि एक ही प्रोसेस दो बार करनी पड़ेगी, बट कुल मिलाकर इजी है। लास्ट में हाँ उठाओ। मैं क्या कह रहा था, अपने क्या बारह क्वेश्चन करने हैं और आज सैटरडे के हिसाब से क्या साढ़े चार बजे तो अपने शुरू किया, तो वो बारह क्वेश्चन अपने फटाफट कर ले, उसके बाद देखते टाइम बचेगा तो। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे, यहाँ पे ध्यान दो। In the given figure A B C D is a cyclic quadrilateral, ये इस साइड है, in which diagonals A C and B D intersect at M, diagonal M पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं। If B A C equals to 50 degree, A D B equals to 45, then find angle A B C. तो कुल मिलाकर डायग्राम कुछ इस हिसाब से, क्या फाइंड करना है, A B C, locate the angle A B C, ये एंगल हमें ढूंढना है ए बी सी। हाँ सही कह रहे हो मंथन कि ट्राइंगल ए बी सी में एंगल ए पता है 50 डिग्री, बी ढूंढना है, तो उसके लिए हमें सी पता होना चाहिए। एंगल ए सी बी और angle A D B are the angle subtended by the same chord in the same part of the circle. एक ही हिस्से में एक ही कॉर्ड से जो एंगल बनते हैं वो इक्वल होते हैं। तो ये 45 डिग्रीज यहाँ पर है तो यहाँ पे भी ये 45 डिग्रीज हो जाएगा। 45 प्लस ये 50, 95 हुआ, और तीनों का समेशन होना चाहिए क्या, 180। बस ये सिंपल कंसेप्ट है। आया समझ में? मैं लिखूँ? हाँ, मेरे को डाउट तो हुआ ही। सुनो उज्जवल, हाँ यहाँ पे ध्यान दो, क्वेश्चन में ये डायग्राम समझाया है कि A B C D is a cyclic quadrilateral, diagonals of A B C D intersect at point M. फिर हमें कुछ एंगल्स दे दिए, जैसे A D B is 45 and C A B is 50 degree. पूछा है एंगल ए बी सी कितना होगा, तो जो मैंने रेड कलर से बनाया है वो क्वेश्चन मार्क है। आया पक्का? ओके। हर्षिल एक बार तू समझ ले चल। हाँ वही वही, तो ये डायग्राम हमें बनाकर ऐसे बना हुआ शायद दिया हुआ है असाइनमेंट में, हमें खाली लोकेट करना है एंगल एबीसी कहाँ पर है। तो हमने देखा एंगल एबीसी ये रहा। अब ट्रायंगल एबीसी पर ही फोकस करो सिर्फ। तो अगर आप ट्रायंगल एबीसी में फोकस करोगे तो ये वाला एंगल क्वेश्चन मार्क है, ये वाला एंगल 50 गिवन है कि नहीं, ऐसा केस है। तो अगर मुझे एंगल सी मिल जाए तो मैं एंगल बी फाइंड कर लूँ एंगल सम प्रॉपर्टी का यूज़ करके। तो ये एंगल सी मिले कहाँ से, ये तो हमने देखना है कि कॉर्ड ए बी ने दो एंगल बनाए, ए सी बी और ए डी बी। एक ही कॉर्ड ने सर्कल के एक ही सेगमेंट में जो एंगल्स बनाते हैं वो इक्वल होते हैं। सर्कल का कोई कॉर्ड सर्कल के एक ही सेगमेंट में जितने भी एंगल्स बनाएगा वो इक्वल होगा। सो दिस इज 45, तो ये भी 45 होगा। तो यहाँ पे मिल गया मुझे 45। चलो अब मैं ये लिखता हूँ, ठीक है, यहाँ से यहाँ से कहीं से लिख रहे हैं। चलो यहाँ देखो, angle A D B and angle A C B are the angles Subtended by the same chord and are in the same segment of the circle. ये हमने पूरा थियरम ही लिख दिया। तो हमने यहाँ पे थियरम पूरा लिख दिया। थियरम के बेसिस पर angle A D B equals to A C B किया, ठीक। तो ए सी बी हमको मिल गया 45। अब हम एंगल सम प्रॉपर्टी का यूज़ करेंगे ट्राइंगल ए बी सी में। तो ट्राइंगल ए बी सी में हम लोग डायरेक्ट लिखेंगे angle A plus B plus C. हाँ कौन सा ना बेटा, एंगल देख, अपने ने अगर ट्राइंगल मेंशन कर दिया इन ट्राइंगल ए बी सी, मतलब आपको ट्राइंगल के बाहर जाना ही नहीं है ना। इसके लिए तो मैं अपने पहले क्या मेंशन करते हैं, ट्राइंगल मेंशन करते हैं। In triangle A B C angle A plus angle B plus angle C. अगर आपने ये चीज़ नहीं लिखी हो तो आप ऐसा नहीं लिख सकते, क्योंकि फिर वो कंफ्यूजिंग होगा। एंगल ए 50, एंगल बी हमें फाइंड करना है, angle C 45 equals to 180। 50 plus 45, 95 plus angle B equals to 180. Therefore angle B equals to 180 minus 95, 85. फिर लास्ट में लिख देने का और, हाँ यहीं पे लिख देता हूँ, और एंगल कौन सा था, A B C और angle A B C equals to 85 degrees. Okay, चलो next question. A circular park of radius 20 meter is situated in a colony. Three boys, Ankur, Saeed and David, sit, uh, sitting at equal distance on its boundary, each having a toy telephone in his hands to talk with each other. Find the length of the string of each phone. Circular park बनाएंगे, सर्कुलर पार्क में तीन पॉइंट बना देंगे जो कि अंकुर, सईद और डेविड को रिप्रेजेंट करेंगे। अंकुर, सईद और डेविड ये तीनों इक्वल डिस्टेंस पर है, ठीक है। तो मतलब A S equals to S D equals to A D, मतलब इक्विलेटरल ट्राइंगल बन जाएगा यहाँ पे। तो वो फिर क्या कर रहे हैं कि दोनों तीनों के हाथ में टॉय टेलीफोन है, है ना, each having a toy telephone in his hands to talk with each other. Find the length of the string of each phone. तो स्ट्रिंग कहाँ ऐसे ही बिछाया होगा उन्होंने, है ना। तो हमें कुल मिलाकर ये तीनों में से कोई एक साइड फाइंड करके दे देनी, क्योंकि तीनों इक्वल है। तो तीनों साइड ये फाइंड कैसे करेंगे, क्या चीज़ गिवन है, कुछ भी नंबर गिवन है यहाँ पे, रेडियस गिवन है। तो रेडियस के लिए अपने सर्कल का सेंटर बना देते हैं। सर्कल का सेंटर मान लो यहाँ पर कहीं पर होगा, ठीक। तो रेडियस हम एस को भी जोड़कर बना सकते हैं, ए को जोड़कर भी बना सकते हैं। तो अपने मान लो ए को जोड़ दिया ये, ये सर्कल का ये सेंटर है और ये ओ ए रेडियस हो गई, ठीक है। अब इसी लाइन को अगर आप आगे एक्सटेंड करो तो ये जो साइड है वो क्या हो जाएगा, ट्रायंगल के लिए परपेंडिकुलर भी होगा और मीडियन भी हो जाएगा, क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल में मीडियन और परपेंडिकुलर सेम होते हैं। तो मीडियन का कंसेप्ट हमें यहाँ पे यूज़ करना है, वो भी इक्विलेटरल ट्रायंगल के लिए। तो उसको एक बार समझ, समझो। इक्विलेटरल ट्रायंगल में आप अगर तीन मीडियन बनाओ, जैसे अपने पी क्यू आर ये साइड्स रखते हैं और हम यहाँ पे तीन मीडियन ड्रॉ करते हैं, ये एम एन ओ, तो ये तीनों मीडियन एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेगी। इस पॉइंट को ट्रायंगल का सेंट्रोइड पॉइंट कहते हैं। हाँ, ट्रायंगल का सेंट्रोइड पॉइंट। और अगर मैं यहाँ से एक सर्कल पास कर दूँ, एक सर्कल अगर मैं यहाँ से पास कर दूँ, तो ये जो सेंट्रोइड है ट्रायंगल का, वो सर्कल का सेंटर पॉइंट भी होगा। तो उसे कहते हैं circum centre of the circle. समझे आप? इक्विलेटरल ट्रायंगल की तीनों मीडियन जहाँ इंटरसेक्ट करती है वो ट्रायंगल का सेंट्रोइड पॉइंट कहलाएगा। और ये खाली इक्विलेटरल के लिए नहीं, किसी भी ट्रायंगल के लिए ट्रू है। किसी भी ट्रायंगल की तीनों मीडियंस जहाँ इंटरसेक्ट करती है वो पॉइंट सेंट्रोइड कहलाता है। लेकिन इक्विलेटरल ट्रायंगल के लिए क्या होता है, केस होता है खास। इसका मान लो कोई पॉइंट का नाम है एम एन ओ क्यू, इसको दे देते, क्यू तो यहाँ दे रखा है, Q R S T M N J, हाँ इसको एल दे देते हैं, एल एम एन। तो ये जो पॉइंट है इसको अपने नाम देते हैं ओ। तो किसी भी ट्रायंगल के लिए ये चीज़ होगी कि तीनों मीडियन उसकी एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेंगी, उस पॉइंट को अपने सेंट्रोइड बोलेंगे। लेकिन इक्विलेटरल ट्रायंगल में क्या खास है, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल में ये जो रेशियो होता है O P upon O M का, तो O M upon O P upon O M always कितना आएगा, टू बाय वन आएगा। ये इक्विलेटरल के लिए होता है। इसे अपने, अ, डिराइव कर सकते हैं by using, uh, Pythagoras and simple geometry, but आपको डेरिवेशन में नहीं जाना है, आपको ये फैक्ट याद रखना है कि जो इक्विलेटरल की इक्विलेटरल का जो सरकम सेंटर होगा वहाँ से पॉइंट पी का और ये परपेंडिकुलर का जो फुट है वो वो distance O P upon O M इसका रेशियो ऑलवेज टू जैम वन आएगा। ये ये अगर दो मीटर हो तो ये ऑलवेज वन मीटर होगा। आ, आ गया समझ में ये? नहीं, फिर रेशियो है ना, रेशियो टू बाय वन आना चाहिए। जैसे अगर ये चार हो तो ये दो होगा, क्योंकि फोर बाय टू क्या आएगा? टू बाय वन ऐसे। यानी यहाँ ये जो ओ पी है ना वो ओ एम का डबल है, ऐसा भी बोल सकते हैं। देखो O P equals to twice of O M, O M का ट्वाइस इक्वल्स टू ओ पी। हाँ, यहाँ पर अगर हम एक्स ले तो ऊपर टू एक्स लेके सिक्स डबल, यहाँ पर अगर थ्री लिखते हो तो ऊपर सिक्स आएगा, ऊपर थ्री लिखते हो तो नीचे वन पॉइंट फाइव आएगा। कौन? हाँ हाँ हाँ, ये जैसे ट्वेंटी है तो ये कितना होगा? टेन है, मतलब पूरा मिल जाएगा हमको थर्टी। और क्योंकि ये मीडियन है तो हमको एस डी का यहाँ पे हाफ मिल जाए, मिल जाएगा। तो ऐसा कुछ जियोमेट्री लगकर अपने ये साइड फाइंड करेंगे। हाँ हाँ, ये ये चीज़ नहीं, ऐसा नहीं करने की ज़रूरत है, आ, ऐसा नहीं करना है हमें। ये ये जो मान लो इसका फुट हम क्या बोले, एम बोल देते हैं इस पर्टिकुलर केस में, तो हमें ए एम मिल जाएगा, है ना। तो A M square plus M D square equals to A D square, ये पाइथागोरस लगाएँगे अपने को ए डी मिल जाएगा, वो अपने आगे करेंगे। बट ये कंसेप्ट आपको समझ आ जाना चाहिए अच्छे से। <clears throat> ओके, इक्विलेटरल का जो सेंट्रोइड होता है वो सर्कल का सरकम सेंटर होगा, और ये जो रेशियो है O P upon O M वो ऑलवेज टू बाय वन रहता है। तो इसमें भी हम लोग वही करेंगे कि O A upon O M equals to two by one, O A equals to twenty, therefore O M equals to ten and total A M is thirty. फिर उसके बाद हम पाइथागोरस लगाएँगे और ए डी फाइंड करेंगे। ये इसका की पॉइंट रहेगा। डन। चलो ए एस, हाँ चलो, तो अपने पहले ये जो ड्रॉ किया है ना वो ड्रॉ ए एम Draw median AM of triangle ASD. Draw कर दिया। Median AM passes through circumcenter of the circle. Here AS equals to SD equals to DA. Therefore, triangle ASD is an equilateral equilateral triangle. और इक्विलेटरल ट्रायंगल का जो सरकम सेंटर होगा उसका रेशियो हम जानते हैं, मतलब सेंटर से वर्टेक्स का और ये परपेंडिकुलर के फुट का डिस्टेंस जो है वो रेशियो हम जानते हैं। Therefore OM upon OA upon OM equals to 2 by 1, but OA equals to 20 meter है कि सेंटीमीटर है? पार्क होगा ना तो मीटर ही होगा। 20 meter. Therefore 20 upon OM equals to 2 by 1. Therefore 20 upon 2 equals to OM. Therefore OM equals to 10 meter. Now AM equals to AO plus OM, 20 plus 10 which is 30. Now in triangle A, नीचे M और D, A M D ये वाला ले लें, ये भी ले सकते हैं ए एम एस, बट अपने मान लो ये लेते हैं तो in triangle A M D angle M is 90 degree, angle M equals to 90 degree, therefore A M square plus M D square equals to A D square. A M square plus M D square equals to A D square.
अब ए एम तो हमें पता है थर्टी, ओके। लिसन, एम डी जो होगा ना, एम डी वो ए डी का हाफ होगा। क्यों? क्योंकि M D is half of S D, it, it is a median. A M क्या है? मीडियन है। So M is the mid point of S D. यहाँ देखने का भाई, और ये नहीं सोचने का कि मुझे तो ये आता ही नहीं है, जो मैं बोल रहा हूँ वही सीखना है ना आपको। ए एम मीडियन है, मीडियन सामने वाली साइड के मिड पॉइंट पर इंटरसेक्ट करती है, तो एम हो गया मिड पॉइंट। एस डी का हाफ करेंगे तो हमें एम डी मिलेगा, है ना। बट एस डी और ए डी इक्वल है क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तो एस डी का हाफ एम डी है या ए डी का हाफ एम डी है, कोई फर्क पड़ा नहीं। तो वही हमें यहाँ पे लिखना है। एम डी के स्थान पर आप लिखोगे ए डी का हाफ, उसका रीज़न अपने ब्रैकेट में लिखेंगे, because देखो एम डी किसका हाफ लिया हमने, एस डी का। M D is half of S D, but S D and A D are equal, तो I can take A D half. अब ए डी का हाफ लेना इसके लिए ज़रूरी है because हमारा जो इक्वेशन है वो एक वेरिएबल में आ जाएगा, इसमें सारी चीज़ें हमें पता है सिवाय ए डी को छोड़कर, तो सीधे हमें ए डी की वैल्यू मिलेगी। यहाँ पर दो अननोन है तो वैल्यू नहीं मिलती, इसके लिए हमने चेंज किया। अब थर्टी स्क्वायर मतलब नाइन हंड्रेड और A D square upon four, two square four, और यहाँ पर ए डी स्क्वायर। अब ये जो A D square by four है हम उसको उस साइड ले जाएँगे। Nine hundred equals to A D square minus A D square upon four. अब यहाँ पे वन कंसीडर करके क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो तो four A D square minus A D square upon four which is three A D square by four equals to nine hundred. Four and three को इस साइड लाओ, nine hundred into four upon three equals to A D square. अब दोनों साइड क्या कर लेंगे, स्क्वायर रूट लेंगे। A D equals to square root of nine hundred into four upon three. Nine hundred का स्क्वायर रूट थर्टी, फोर का स्क्वायर रूट टू, ऊपर कुछ बचा नहीं तो ऊपर अपने खाली वन, नीचे क्या बचेगा सिर्फ थ्री। सो ये हो गया सिक्सटी into one upon root three metre. और रूट वन क्या होता है? रूट वन वन ही होता है, तो यानी सिक्सटी इंटू वन, सिक्सटी और नीचे रूट थ्री आता है इतना आंसर। देखो तो कितना आ रहा है, तो ट्वेंटी इंटू रूट थ्री। अच्छा सुनो, उसका ये है वही चीज़ लेकिन फॉर्म अलग है। कैसे देखो बता रहा हूँ। यहाँ पे अभी मीटर मत लिखो, इसको थोड़ा कट किया उन लोगों ने। सिक्सटी को कैसे लिख सकते हैं? ट्वेंटी इंटू थ्री। हाँ मतलब यहीं पे कट कर देना चाहिए अपने को, तो वो यहीं पे कट कर देते हैं, इसके अंदर ही नहीं कर देना चाहिए। तो फिर देखो नाइन हंड्रेड को थ्री से कट करो तो थ्री हंड्रेड आया। Three hundred, three hundred into four, three hundred को कैसे लिख सकते हैं? Hundred into three into four, so four hundred होगा, ये फोर हंड्रेड होगा ना। और फोर हंड्रेड का स्क्वायर रूट क्या होगा? ट्वेंटी, और ये जो तीन है वो अंदर रह जाएगा। So twenty into root three metre. अपना जो आंसर आया था ना वो गलत नहीं था। कैसे गलत नहीं था देखो बताऊँ। सिक्सटी बाय रूट थ्री है, इसको मैं एक से मल्टीप्लाई कर सकता हूँ, वन से। तो वन से मैंने ऐसे मल्टीप्लाई किया, ये वन है, ओके। तो ऊपर क्या हुआ? Sixty into root three, root three into root three कितना हुआ? थ्री। सो ये हो गया ना ट्वेंटी इंटू रूट थ्री। ये वो चीज़ है कि इसका जो डिनोमिनेटर है वो इरेशनल नंबर है और इसका डिनोमिनेटर रेशनल नंबर है, बट ये ज़्यादा बेटर है क्योंकि अपने को जब नाइन हंड्रेड अपॉन थ्री मिल रहा है तो उसका हिसाब ऊपर कर दो पहले ही, है ना। So A D equals to twenty into root three. तो जो बच्चे लोग हैं ना, अंकुर, सईद और तीसरा कौन था, डेविड, अंकुर, सईद और डेविड, उन वो तीनों जो टेलीफोन यूज़ कर रहे हैं, टॉय टेलीफोन, उनके बीच में जो स्ट्रिंग्स है वो इतने मीटर उनकी लेंथ है। सब वही, सबकी वही होगी ना। नो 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 नो, एक का ही निकालना है हमें। <coughs> Length of the string of each phone, तो हर एक फ़ोन का स्ट्रिंग, तो इसका स्ट्रिंग कितना हो, यहाँ से यहाँ तक फैला होगा, एक ही साइड हमें फाइंड करनी है। तो लास्ट में आंसर किस फॉर्म में होना चाहिए? इस फॉर्म में। Therefore the length of the string of each phone is twenty into root three metre.
Each phone is <clears throat> 20 into root 3 meter. Okay, done. बस नहीं हुआ। <clears throat> चलो fifth question. AB and CD are two parallel chords of a circle with center P. Also, center P is between the chords AB and CD. <coughs> कहने का मतलब सर्कल का सेंटर बिटवीन P है, मतलब बीच में है, और कॉर्ड्स ए बी ऊपर नीचे, इस तरीके से सीन है। ऐसा भी हो सकता है ना, कॉर्ड्स ए और ए और B, A B C D, chords A B and C D circle के सेंटर के एक ही साइड हो, बट ये दोनों साइड है, इसके लिए स्टेटमेंट दिया हुआ है। Also centre P is between the chords A B and C D. If AB equals to 48 centimeter, CD equals to 40 centimeter and radius of a circle is 25 centimeter, then find the distance between AB and CD. <clears throat> इसमें पहले अपने ड्राइंग बना लेते हैं। इजी तो है, इजी है बेटा, कहता मीडियम, मीडियम लेवल का है, लेंदी थोड़ा रह सकता है बट इजी है। लेंदी मतलब लॉन्ग इसका प्रोसेस हो सकता है, कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है सोचने की। अगर आप सोचने के न-, मायने से देखो तो ज़्यादा डीप नहीं सोचना है, सीधा सीधा मिल जाएगा, बट क्योंकि दो कॉर्ड्स के बीच में डिस्टेंस फाइंड करना है ना, तो थोड़ा सा लेंदी होगा। चलो भैया, ये एक कॉर्ड ए बी और ये एक कॉर्ड सी डी, सर्कल का सेंटर हो गया ये point P. A B equals to 48 centimetre, C D equals to 40 centimetre and radius of a circle is 25 centimetre. तो लिसन, अब ये डिस्टेंस सर्कल का रेडियस होगा ना, तो P A equals to P C, radius A P equals to C P equals to 25।
तो ये डिस्टेंस हमें पता है 25 और ये भी 25। Then find the distance between A B and C D. A B और सी डी के बीच में डिस्टेंस मतलब दोनों, क्योंकि ये दोनों पैरेलल्स है, इसके लिए मैंने ऐसे ही बनाया, नहीं तो मैं ऐसे भी बना सकता था, ऐसे और ऐसे, बट ऐसा नहीं बनाना। क्यों? A B and C D are two parallel chords, तो दोनों को ऐसा रखना है। अब दोनों के बीच में डिस्टेंस ढूंढना मतलब ये चीज़ फाइंड करनी है अपने को, देखना ये, ये ढूंढना है, मतलब समझे कि नहीं समझे? ये दोनों के बीच में डिस्टेंस मतलब ये। अब ये लेंथ कैसे मिलेगी, तो इसको मान लो इसको m सपोज करे, इसको n सपोज करें, तो पी एम हमें मिलेगा कैसे, ये वाले सेट से मिलेगा। हाँ वही वही मैंने बोला कि डीप थिंकिंग नहीं है, सीधे सीधे आपको दिखेगा। बट फिर हमें करना है क्या, पी एम निकालना है एक बार, एक बार पी एन निकालना है, फिर दोनों को ऐड करना है। तो पी एम और पी एन कैसे निकल आएगा, तो हमें पता है सी डी फोर्टी है तो सी एन ट्वेंटी होगा, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव और थर्ड साइड फाइंड करेंगे। सिमिलरली ये वाले ट्रायंगल के लिए करेंगे, तो ये पी एम और पी एन फिर लास्ट में ऐड करना है। सिंपल क्वेश्चन है। हाँ तो वही तो, तभी तो ए एम मिलेगा ना, ए बी पता है तभी ए एम मिलेगा, और ए एम ए पी का यूज़ करके हम एम पी फाइंड करेंगे। चलो लिखो, draw M N perpendicular to A B and M N perpendicular to C D. M N also passes through center P. Therefore, PM bisects AB and PN bisects CD. Therefore, AM is half of AB and CN is half of CD. AM is half of AB. AB कितना था? 48. 48.
C N half था सी डी का और सी डी कितना था? Forty. Therefore A M equals to twenty four centimetre and C N equals to twenty centimetre. In triangle P P A कैसे देना है? पी ए एम देना है? हाँ ऐसे। कौन सी लाइन? वो तो चलेगा अभी छोड़ना। अब नहीं नहीं लिखा तो अब रह गया, लिखना था तो शुरुआत में ही लिखते फिर। फ्रॉम फिगर लिख देने का ना, क्या है। अब वो तो कोई बड़ा बात नहीं है भाई, देख रेडियस तो सबको पता है ऐसा ही होता है। अरे देखो लिखना ही था तो वो फिर शुरू में लिखो, फिर अब नहीं मजा आएगा। लिख देना है फिर भी। हाँ वही ना, लिंक बिगड़ रही है। In triangle P M A and P N C, दोनों का एक ही का एक ही साथ कर देते। In triangle P M C and triangle P N C, angle M and angle N are, शाबाश शाबाश। P M A and P N C, angle M and angle N are right angles. Therefore P M square plus A M square equals to, हाँ ए पी, ए पी लिखते हैं, ए पी स्क्वायर एंड साथ साथ में चल रहा है P N square plus N C square equals to C P, P N N C P C, P M A M A P. Triangle से समझ लेने का नहीं तो P M square plus A M square equals to A P square, या फिर सेकेंड ट्राइंगल के लिए क्या होगा फिर P N square plus C N square equals to C P square. अब वैल्यूज रखेंगे। पी एम, पी एम हमें फाइंड करना है, है ना, और ए एम हमने फाइंड करके रखा हुआ है ट्वेंटी फोर, और A P was the radius, radius है देखो, A P and C P are the radius, so it is twenty five square.
यहाँ पे भी पी एन हमें फाइंड करना है, एन सी, एन सी यहाँ पे फाइंड करके रखा है ना ट्वेंटी, और सी पी कितना था twenty five. P M square plus twenty four का square five seven six, six twenty five, four hundred six twenty five. Next page पर P M square equals to six twenty five minus five seventy six, five minus six, fifteen minus six, nine, eleven minus seven, four, five minus five, zero, forty nine. उस साइड क्या होगा, P N square equals to, uh, six two five minus four hundred, so it is two two five. दोनों साइड अब स्क्वायर रूट लेंगे, P M equals to seven centimetre and P N equals to fifteen centimetre. Now the distance between chords AB and CD is MN, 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 and MN equals to PM plus PN. PM हमने फाइंड किया सेवन, PN फाइंड किया fifteen, fifteen plus seven twenty two centimetre. Okay, bingo sir कोस हाँ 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 जा क्या अच्छा क्वेश्चन समझना है, कौन सा है भाई? देखो हम तुमको दो मिनट में समझा देंगे। हाँ, वही वो, वो प्रैक्टिस का विषय है भाई। देखो बच्चा, A B forty eight given है, सी डी फोर्टी गिवन है, रेडियस twenty five twenty five given है, ये इतना गिवन है, ये तीन चीज़ें हमें फाइंड कर देना है एम एन।
ठीक है, एम एन हमने ड्रॉ करना है, फिर उसको सेंटर में से पास करना है। मतलब यहाँ पर भी से ड्रॉ कर सकते थे, लेकिन उसका मतलब नहीं, हम लोग यहीं से ड्रॉ करेंगे, सेंटर से ड्रॉ करोगे तो ये तीन ट्रायंगल बनेंगे, है ना। तो इस ए एम कितना होगा, 48 का हाफ कितना, 24, याद रख ले, ये कितना होगा, ये 24 होगा। और ये सी डी 40 है, सी एन कितना होगा, हाफ होगा, ये 20 होगा। अब यहाँ पर तुम पाइथागोरस लगाओगे तो पाइथागोरस के अकॉर्डिंग ये 7 आएगा, और यहाँ पे पाइथागोरस लगाओगे तो उसके अकॉर्डिंग ये 15 आएगा। अब डिस्टेंस पूछा है तो 15 प्लस 7 22। अब वो पाइथागोरस लगाया है हमने आगे, वो आप बैठ के आराम से पढ़ना, ठीक है, उसमें कुछ खास क्वेश्चन में है नहीं, बस मैंने क्या बोला था, सिंपल है लेकिन लेंदी है। हाँ। Sixth question, ABCD is a cyclic quadrilateral whose diagonals intersect at a point E. सुनो, ABCD is a cyclic quadrilateral whose diagonal intersect at a point E. If DBC 70, BAC 30, BCD find करना है। Further, if AB equals to BC, find ECD. मतलब ड्राइंग बनानी है, पहले पढ़ते जाओ और ड्राइंग बनाते जाओ। ABCD is a cyclic quadrilateral. चलो ओवल है, सर्कल बना देंगे, ले सर्कल ही था नहीं वैसे तो। चलो ABCD is a cyclic quadrilateral, ऐसा बना दो, एक ऐसा बना दो। अब डायगोनल्स इंटरसेक्ट एट ई, तो ये जो इंटरसेक्शन पॉइंट है वो हो गया E. Angle DBC equals to 70 degree, DBC नहीं जरूरी नहीं बेटा, नहीं वो जरूरी नहीं है। ये ट्राई, ये सी डी में थोड़ा ऊपर बना दूँ तो क्या है, लाइक ये रहा सी डी, ये रहा ए बी, तो अब कहाँ कहाँ पर आया सर्कल का सेंटर बोलो, होगा। तो भाई ये रफ होता है, जो लिखा है उसी पे पूरा फोकस करो, दिख वो लिखित में चाहिए सब यहाँ पे। B A C equals to 30 degree, B A C ये वाला एंगल, Find B C D, एक जैसे होंगे ना, अब एक ही चैप्टर के हैं तो। बी सी डी वो पहले अपने किए थे ना, वैसा ही क्वेश्चन है भाई। चलो इस बार है ना उसकी मेथड से करते हैं, उज्जवल ने जो बताया था वो। वही वही वैसा ही तो क्वेश्चन है अभी जो थोड़ी देर पहले किया था, ये यहाँ पे ड्राइंग थी उसकी। अरे कहाँ गया, इतना सारा पढ़ लिया हमने। हाँ ये देखो, इसमें ये एंगल फाइंड करना था, दो एंगल दिए थे, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, डायगोनल से दो एंगल दिए, एक पूछ रहा है। अभी देखो इस बार भी दो एंगल दिए और ये येलो वाला एंगल क्वेश्चन मार्क है। तो इस बार हम लोग साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल की प्रॉपर्टी यूज़ करते हैं, ठीक है। ये वाला एंगल अगर ढूंढना है तो हमें ये टोटल एंगल पता होना चाहिए, क्योंकि दोनों का समेशन 180 डिग्री होगा, बट उसमें से एक हिस्सा हमें पता है 30, तो दूसरा हिस्सा कहाँ से मिले? तो एंगल डी ए सी और डी बी सी एक ही कॉर्ड ने एंगल बनाए हैं, वो भी एक ही सेगमेंट में, तो वो दोनों कैसे होंगे? सेम। ये वाला एंगल 70 है तो ये भी 70, 70 प्लस 30 100, ये 100 है तो बताओ ये कितना होगा? 80। बस हो गया। चलो लिख देते, यहीं से चालू कर दूं। सॉल्यूशन, कौन से दो एंगल, एंगल डी ए सी और डी बी सी इक्वल होंगे। चलो आप लोगों की shortcut trick, angle D A B equals to D B C, क्यों? Angle subtended by same chord. कौन सा? हाँ बेटा डी ए सी होगा, D A C and D B C. तो यहाँ से देखते हैं ना तो फिर थोड़ा रह जाता है। एंगल सबटेंडेड बाय, बाय तो लिखा ही नहीं, तो ऐसा लास्ट टाइम मैंने पूरा लिखा था, तो आप इतना भी लिख सकते हो, चलेगा। ओके, बट प्रॉपर अगर लिखना हो तो अपने मैंने जो पहले बताया था वो, लेकिन इसके भी कोई मार्क्स नहीं काटेगा, समझते हैं क्योंकि नाइन्थ में मैथ्स में बहुत सारा लिखने का होता है तो बच्चे शॉर्टकट में ये लिखते हैं। तो angle D A C equals to D B C, therefore D A C equals to 70 degrees. Okay, ये नीचे ही लिखता हूँ यार, जगह नहीं है ऊपर।
Therefore angle DAB equals to, therefore नहीं, now, now angle DAB equals to DAC plus CAB, DAC plus DBC, DBC नहीं CAB दिया हुआ है 30 है ना, BAC करके दिया हुआ उन्होंने। DAC और BAC को जोड़ोगे तो ये टोटल एंगल DAB प्राप्त हो जाएगा। 70 plus 30 which is 100, therefore angle DAB equals to 100. Okay, now हम लोग बोलेंगे एंगल DAB and क्या पूछा है, uh, find BCD. BCD and DAB are opposite angles of a cyclic quadrilateral, therefore their summation is 180. DAB plus DBC, DBC था ना, BCD था <laughs> equals to 180. क्या लिखने का, अपोजिट एंगल्स बेटा। हाँ बेटा बोलो। डी नहीं नहीं, पहले ये फिर ये, हाँ बाद में वो फर्दर, पहले BCD कर लें फिर। तो 100 plus BCD equals to 180, therefore BCD equals to 180 minus 100, therefore BCD equals to 80 degrees. तो एक तो मिल गया। अब वो पूछा है further if AB equals to BC find ECD. AB equals to BC, ये दो साइड्स अगर इक्वल हो तो हमें एंगल ECD पूछा है, सिर्फ इतना एंगल ECD होगा ना, वो पूछे। तो अभी अभी हमने <coughs> BCD find किया, 80 आया टोटल। तो टोटल में से ये मुझे ये भाग ढूंढना हो तो ये भाग पता होना चाहिए, ये हिस्सा पता हो तो ये हिस्सा मिले, और ये हिस्सा कितना होगा? हाँ हाँ नहीं रे, हाँ सही बात है आपकी, बिल्कुल सही बात है। ये दो साइड्स इक्वल है तो ए बी और बी सी के अपोजिट एंगल्स देखो तो थर्टी के सामने ही आएगा ये वाला भाग, ये भाग, तो ये भाग जो है वो थर्टी होगा, तो बचा कितना? फिफ्टी, एटी है टोटल। बी सी डी अभी ढूंढा नहीं, अस्सी था, सौ नहीं, सौ तो इधर है, तो इतना भाग तीस है। क्यों? ट्रायंगल ए बी सी में ए बी और बी सी इक्वल कर दिया तो एंगल ए और एंगल सी इक्वल हो गया, थर्टी इक्वल टू थर्टी, ये भाग थर्टी है, टोटल अस्सी, तो ये भाग पचास होगा। ऐसे एक और बार बताओ, रुकिए, थोड़ा ना ब्लरी ब्लरी हो गया है, अभी देखना जादू, बहुत बेकार जादू था। अभी चलेगा? अभी देखो मैं है ना इरेजर का भी थोड़ा इस्तेमाल करना पड़ेगा। एक तो यार डिफरेंट डिफरेंट कलर्स नहीं दिए इन लोगों ने। देखो अभी अभी हमने ना ये ढूंढा था, ये हमें टोटल मिला था, ब्लू वाला हमें टोटल मिला था एटी बी सी डी। ओके, अब हमको पूछ रहा है ई सी डी पूछ रहा है, ये जो हमें, हाँ जी क्या करना था मेरे को, कलर, हाँ कलर चेंज, पर्पल, ये ले पर्पल दिखेगा। देखो ई सी डी हमें ढूंढना है, ये वाला हिस्सा हमें ढूंढना है, ग्रीन वाला क्वेश्चन मार्क है। ओके, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो रेड वाला है नया तो ब्लू वाला, ब्लू तो बन गया, येलो येलो येलो, तो येलो वाला अगर मुझे मिल जाए, सो येलो प्लस ग्रीन क्या दे रहा है मुझे, एटी। येलो प्लस ग्रीन, ये ब्लू मिल रहा है, तो इन दोनों में से क्वेश्चन मार्क कौन है, ग्रीन, तो मुझे ढूंढना है कि येलो कितना होगा। तो पहला टास्क है कि ये ढूंढो। तो अब येलो कितना होगा, तो हमें दिया A B equals to B C, ये दोनों साइड्स इक्वल है तो उनके अपोजिट एंगल्स भी इक्वल होंगे, तो ट्राइंगल ए बी सी में ही रहना है, तो ट्राइंगल ए बी सी में angle B equals to angle C होगा, तो सी कितना है थर्टी डिग्री, तो हमें पता चल गया कि येलो पार्ट कितना है थर्टी, तो थर्टी में क्या जोड़ूँ कि एटी आए, तो आंसर है फिफ्टी। थर्टी में आप फिफ्टी जोड़ोगे तो एटी आ जाएगा। इसका मतलब ये जो ग्रीन वाला पार्ट है, जो ग्रीन वाला एंगल है ई सी डी, वो फिफ्टी डिग्री होगा। अभी आया समझ में? चलो दो यार, चलो ट्राइंगल की बात करेंगे। Now in triangle A B C, A B equals to B C, therefore angle B equals to angle C, therefore angle C equals to 30 degrees. Angle C के स्थान पर और क्या लिख सकता हूँ मैं? Angle B C A. Triangle A B C का एंगल सी मतलब इतना ही ना खाली, यानी B C A, angle B C A equals to 30 degrees. अब हमें ई सी डी ढूंढना है, है ना? तो E C D plus B C A equals to B C D. कहाँ आ गए हम? B C A, B C A plus E C D equals to B C D. B C A तो 30 था और ये 80 है, therefore A C D equals to 80 minus 30 for E C D equals to 50 degrees. Okay, क्या हुआ मंथन? हम्म, बस तो ये हाईलाइट हो गया, ये हाईलाइट हो गया, दो, दो चीज़ें ढूंढनी थी, ढूंढ दी, done. Bingo. A chord of a circle is equal to the radius of the circle. Find the angle subtended by the chord at a point on the minor arc and also at a point on the major arc. ये भी इजी है, लेंदी है ना, लेकिन लिखना बहुत सारा पड़ता है। चलो सर्कल बना दिया। सर्कल में क्या रखना है देखो, a chord of a circle is equal to the radius of the circle. हमने एक कॉर्ड बनानी है जो सर्कल की रेडियस जितनी ही हो।
हाँ, इक्विलेटरल ट्रायंगल मतलब ऐसा बन जाएगा, क्योंकि ये भी रेडियस होते हैं ना, दोनों ये रेडियस ही है और कॉर्ड भी रेडियस जितनी, तो मतलब ट्रायंगल की तीनों साइड्स इक्वल हो गई। जयमित समझ रहे हो ना? Find the angle subtended by the chord at a point on the minor arc and also at a point on the major arc. तो इस कॉर्ड ने मेजर आर्क पर जो एंगल बनाया है वो भी फाइंड करो, और माइनर आर्क पे जो एंगल बनाया है वो भी फाइंड करो। यानी कुल मिलाकर ये दो एंगल्स क्वेश्चन मार्क है। अब हमें सबसे पहले तो ये फाइंड करना पड़ेगा कि कॉर्ड ने सर्कल के सेंटर पे हाँ कितना एंगल बनाया। तो हम लोग सॉल्यूशन में लिखते हैं let chord A B is equal to the radius, radius of the circle. तो नंबर लिखो, ए मतलब नाम लिख दो ए बी, और सर्कल का सेंटर कुछ दिया है नहीं दिया है अपने मर्जी से ओ, और ये सी डी कर देते हैं इधर सी और ये डी। तो A B equals to O A equals to O B because chord equals to the radius, है ना। Therefore triangle O A B is an, is an equilateral triangle. बहुत अच्छे। इक्विलेटरल ट्रायंगल में हर एक एंगल कितना होता है? 60 डिग्रीज होता है। Therefore angle A O B equals to 60 degrees. ये हमें पता चल गया 60 डिग्रीज है। इसका जस्ट हाफ क्या होता था थ्योरम के हिसाब से? 30। तो हमें पता चल गया ये 30 है। अब ये जो A B C, A D B C triangle है वो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है क्योंकि उसके चारों पॉइंट सर्कल पर है। तो ये जो सी और डी एंगल है वो अपोजिट एंगल है। अपोजिट एंगल्स का समेशन कितना होता है? 180। ये एंगल अगर 30 डिग्री मिला तो ये कितना होना चाहिए? 150। हो गया सिंपल। एक रुको रुको, A O B equals to 60 degrees. Now angle A C B is half of angle A O B, 60 का हाफ। तो A, angle A C B is half of 60 which is 30।
उसको तो मैं नहीं बुलाऊँगा, वो देख रहा है वहाँ पे, वो, वो अब कल ही आएगा। <laughs> कोई नहीं, चल। तो A C B is 30, हमें अब ए डी बी फाइंड करना है, तो पहले लिख दो the angle subtended by the chord at a point on the major arc is 30 degree. ये मेजर आर्क हुआ ना, तो मेजर आर्क पर 30 डिग्री है। लास्ट में लिखना है कि अभी लिख दूँ? Okay, therefore the angle subtended by the chord on the major arc is 30 degree. Now angle ACB plus angle ACB plus ADB, angle ACB plus angle ADB equals to 180. Opposite angles of cyclic quadrilateral, therefore 30 plus ADB equals to 180. Therefore angle ADB equals to 180 minus 30, which is 150 degrees. ये लो भाई। Therefore the angle subtended by the chord on, on the minor arc is 150. Okay, bingo. ये bingo. In the given figure, triangle, uh, angle ABC equals to 69. Angle ABC, ये total angle 69 है, ACB is 31, इतना 31 है। Find BDC, BDC find करना है। अब BDC और BAC के बारे में क्या कहते हो आप लोग? इक्वल होंगे, इसका मतलब हमें ये फाइंड कर लेना चाहिए, ये वाला एंगल हमें फाइंड कर लेना चाहिए, और BAC angle मिल जाएगा हमें एंगल सम प्रॉपर्टी का यूज़ करके। बस, तो एकदम सिंपल हो गया ये भी।
In triangle B A नहीं A B C, angle A plus B plus C equals to 180, angle A plus 69 plus 31 equals to 180, 70 और 30 100, 111 कहाँ से आया? हाँ भाई तुमको भी जाना है वहाँ पे। यूजुअल भाई तुम्हारा भाई फुल फोकस नहीं होता है, मैं पहले भी आपको टोक चुका हूँ। वो है ना शुभम खुद नहीं पढ़ेगा लेकिन किसी को डिस्टर्ब नहीं करेगा, उसको डिस्टर्ब करना होता है ना तो खाली जयमीत को करता है। So angle A equals to 80 degrees और एंगल ए के स्थान पर क्या लिखो, बी ए सी। हम्म। अब वही रीजन देने का भाई, B A C and B D C are on the same chord and and the on the same side of, uh, chord, therefore they are equal. क्या नाम था वैसे एंगल्स का? बी ए डी और बी डी सी। कितना था B A C? Okay, B D C equals to 80 degrees. Question number 9, <clears throat> in the given figure P Q R equals to 100 degrees, where P, Q and R are the points on a circle with center O, find OPR. देखो सर्कल का सेंटर है O, इस तरीके से क्वाड्रिलेटरल बना दिया, P और R को जोड़ दिया, पूछा क्या है OPR, OPR इतना सा एंगल हमें बताना है, ये कितना होगा।
हाँ वो लिख सकते हैं। ओ पी और ओ आर क्या होंगे बेटा, इक्वल होंगे because वो सर्कल की रेडियस है। तो ओ ये जो एंगल बना है ओ पी आर में पी एंगल जितना है उतना ही एंगल कितना होगा, आर होगा, because ये साइड्स इक्वल है तो अपोजिट एंगल्स भी इक्वल हो जाएँगे। तो अब अगर मुझे ये एंगल कहीं से पता चल जाए तो बात बन जाए। हाँ यहीं पर आप मिस्टेकन हो जाओगे। हाँ बेटा ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल नहीं है। ये, ये सुनो, ऐसे देखने से आप कंफ्यूज हो सकते हो कि ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है क्योंकि तीन पॉइंट इसके जो है ना अब सर्कल पर है, पर चौथा नहीं है, चौथा भी सर्कल पर होना चाहिए, ये वर-, एकदम सेंटर पे है तो ये साइक्लिक नहीं है। हाँ बट आप ये जैसे उज्जवल बोल रहा है वैसे आप बना सकते हो। क्या बना सकते हैं हम, तो हम इसको आगे ड्राइंग को आगे बढ़ाएँगे और पॉइंट पी से सर्कल पर एक लाइन खींचेंगे, आर से भी एक लाइन खींच देंगे। अब ये जो इसका नाम कुछ दे दो, पी क्यू आर एस। तो अब जो P Q R S quadrilateral बन रहा है बच्चों वो है साइक्लिक। अब ये हंड्रेड है तो ये एटी होगा। अब वो थियरम यूज करो कि कॉर्ड सर्कल के सेंटर पे जो एंगल बनाता है वो ट्वाइस होता है किसका, तो कॉर्ड सर्कल के उसी साइड पर जो एंगल बना रहा है उसका। तो एटी का ट्वाइस ये कितना हो जाएगा, वन सिक्सटी। अब वन सिक्सटी माइनस वन एटी करो तो बचा ट्वेंटी, क्योंकि हमें ट्रायंगल ओ पी आर में टोटल कितना रखना है, वन एटी तो रखना है, उसमें से खाली ये वन सिक्सटी आ गया। अब खाली ट्वेंटी डिग्रीज बचे हमारे पास, तो वो ट्वेंटी डिग्रीज हमें इक्वल इक्वल बांटने हैं because उनकी साइड्स इक्वल है। तो ये टेन होगा तो ये भी टेन होगा, तो आंसर क्या हो गया, ten degrees. Ten O P R find करना है। हाँ जोड़ो ना, दस दस बीस, बीस और एक सौ साठ, एक सौ अस्सी आया, पता चला? अरे इधर देखो, पता चला कि नहीं? तो पहला स्टेप क्या करेंगे हम, draw P S and R S such that P Q R S is a cyclic quadrilateral. Draw P S and R S such that P Q R S is a Therefore angle Q plus angle S equals to 180, 100 plus angle S equals to 180, therefore angle S equals to 180 minus 100, therefore angle S equals to 80 degrees. Okay, और angle PSR equals to 80 degrees. Angle PSR हमें मिल गया। अब हम लोग बोलेंगे सर्कल का सेंटर यहाँ पर O है, तो angle POR is twice of angle PSR. Angle POR is twice of angle PSR by angle POR is twice of 80, 160 मिला। ओके, अब हम आर्ग्यूमेंट देंगे इन ट्राइंगल और in triangle POR angle O equals to 160 degrees. Moreover, OP equals to OR, that's why angle P equals to angle R. Reason आप लोग दोगे, दे देना है। Angles opposite to equal sides are also equal, वो रीजन यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, एंगल P और R equal आ गया। Now angle P plus angle R plus angle O equals to 180. Angle P plus क्या कौन सा एंगल फाइंड करना, OPR, तो आर को रिप्लेस कर दो P से, O की जगह 160. सो आर और P को रिप्लेस क्यों किया, क्योंकि वो दोनों इक्वल है। So twice of angle P उठा लो, 180 minus 160, therefore twice of angle P equals to 20, therefore angle P equals to 10 और angle OPR equals to 10 degrees. तो ये चीज़ हमें ढूंढनी थी। Okay done. तो I think अब टाइम ओवर होता जा रहा है, बराबर। तो आज अपने इतना ही रखते हैं। हाँ, अपने 3 क्वेश्चन बाकी रहेंगे, वो 3 क्वेश्चन क्या थोड़े लेंदी भी है, ज़्यादा ही लेंदी है, तो अपने नेक्स्ट टाइम करते हैं। पेरेंट्स भी आ गए होंगे लेने, नहीं चलो नेक्स्ट टाइम करेंगे।